प्यारे बच्चों, कक्षा छः में आज हम अध्याय तेरह सममिति के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखेंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न कि एक विषमबाहु त्रिभुज की कितनी सममित रेखाएँ होती हैं? विषमबाहु त्रिभुज में हमारे पास कितनी सममित रेखाएँ होती हैं? विषमबाहु त्रिभुज एक ऐसी त्रिभुज है जिसमें कोई भी भुजा समान नहीं होती, सारी भुजाएँ अलग-अलग होती हैं, तो इसकी हमारे पास कोई सममित रेखा नहीं होती है। ठीक है, इस प्रश्न में देखिए, एक समद्विबाहु त्रिभुज में सममित रेखाओं की संख्या होती है। समद्विबाहु त्रिभुज कौन सी होती है? जिसमें दो भुजाएँ समान होती हैं। ये दो भुजाएँ समान है, ये भुजा इस भुजा के समान है, तो इसमें एक सममित रेखा ऐसे बन सकती है। ठीक है ना, तो इसमें सममित रेखाओं की संख्या कितनी होगी? एक होगी। ठीक है, अगला प्रश्न है कि एक समबाहु त्रिभुज में सममित रेखाओं की संख्या होती है। समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजाएँ समान होती हैं, ये तीनों भुजाएँ समान हैं, तो इसकी सममित रेखा एक यहाँ से ऐसे बनेगी, एक यहाँ से ऐसे बनेगी और एक यहाँ से ऐसे। आप बना के देखेंगे तो इसमें सममित रेखाओं की संख्या कितनी होगी? तीन होगी। ठीक है, एक वर्ग में, एक वर्ग में सममित रेखाओं की संख्या होती है। इस प्रश्न के अंदर देखिए, वर्ग आप सभी जानते हैं, वर्ग की चारों भुजाएँ क्या होती हैं? समान होती है, इस प्रकार की आकृति। एक सममित रेखा तो बिल्कुल यहाँ बीच में से बन जाएगी। ठीक है, दूसरी सममित रेखा कहाँ से बनेगी? ऐसे, ये भी आएगी, और एक सममित रेखा इसकी ऐसे भी बनेगी। ठीक है, और एक सममित रेखा ऐसे भी हमारे पास इसकी आएगी। आप बना के देखेंगे तो एक वर्ग में सममित रेखाओं की संख्या कितनी होती है हमारे पास? वो चार होती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए कि आयत में सममित रेखाओं की संख्या। आयत इस प्रकार की आकृति है हमारी, ये आमने सामने की भुजाएँ समान होती है, तो सममित रेखा एक तो ये बन जाएगी और एक सममित रेखा हमारे पास इसमें ये आ जाएगी। ठीक है, तो आयत के अंदर सिर्फ दो ही सममित रेखाएं होती हैं, इसमें ऐसी विकर्णों के साथ वाली सममित रेखा नहीं होती। आगे है इस प्रश्न में एक चतुर्भुज में सममित रेखाओं की संख्या। देखो चतुर्भुज हमारे पास किसी प्रकार का हो सकता है, ये भी हमारे पास एक चतुर्भुज है मान लिया, और चतुर्भुज हमारे पास और भी प्रकार के हो सकते हैं। ये चतुर्भुज भी हमारे पास हो सकता है इस टाइप का, इसमें भी कोई सममित रेखा नहीं है। यदि हम विशेष प्रकार के चतुर्भुज की बात करें, वर्ग की करें, आयत की करें, उसमें हम देख चुके हैं कि सममित रेखा कितनी होती है, तो इसका हमारा ऑप्शन चतुर्भुज का यही रहेगा कि कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं यदि ऑप्शन आए, क्योंकि इसके अंदर कोई चतुर्भुज सीधा दे दिया तो उसके अंदर सममित रेखा होनी जरूरी नहीं है। ठीक है, इस प्रश्न को देखिए कि एक पंचभुज में सममित रेखाओं की संख्या, यहाँ पे ये इंडिकेट करना भूल गया कि इस पंचभुज का मतलब सम पंचभुज की हम बात कर रहे हैं। सम पंचभुज में सममित रेखाओं की संख्या कितनी होगी? पाँच होती है सम पंचभुज में, ध्यान रहे इसको। ठीक है, अगला प्रश्न है कि एक षटभुज में, यहाँ पे भी ध्यान रहे क्या आएगा, सम षटभुज में, क्योंकि षटभुज भी किसी प्रकार का हो सकता है, लेकिन सम जहाँ आ जाती है, सम की बात जहाँ आती है, उसकी सारी भुजाएँ सारे कोण समान हो जाते हैं। एक सम षटभुज में सममित रेखाओं की संख्या कितनी होगी? छह। जितनी भी भुजा वाला बहुभुज होगा उतनी ही रेखाओं की संख्या होगी सम की स्थिति में। ठीक है, समचतुर्भुज को छोड़कर। समचतुर्भुज थोड़ा सा अलग है इसमें, ठीक है। इस प्रश्न में देखिए कि एक वृत्त में कितनी सममित रेखाएं होती हैं। देखो वृत्त के अंदर तो जितने व्यास होते हैं उतनी सममित रेखाएं होंगी। वृत्त में ये भी सममित रेखा है, ये भी सममित रेखा, ये भी सममित रेखा, ये भी सममित रेखा, जितने भी केंद्र से होकर जीवा गुजरेगी अर्थात व्यास होगा वो सारी सममित रेखाएं होंगी। और एक वृत्त के अंदर कितनी व्यास होते हैं, अनंत होते हैं, अनगिनत होते हैं, तो अनंत सममित रेखाएं वृत्त के अंदर होंगी। देखिए कि समचतुर्भुज में सममित रेखाओं की संख्या कितनी होती है। अब समचतुर्भुज हमारे पास इस प्रकार की आकृति होती है जिसके अंदर उसकी चारों भुजाएं समान होती हैं, ये भुजा इस भुजा के बराबर, ये इसके बराबर। तो ऐसी सममित रेखा इसकी नहीं बन सकती, लेकिन विकर्णों के साथ साथ इसकी सममित रेखा सही बनती है, एक ये वाली और एक ये वाली। तो समचतुर्भुज में कितनी सममित रेखाएं होती हैं? दो ही सममित रेखाएं होती हैं। सम बहुभुज की स्थिति में सिर्फ समचतुर्भुज ही एक ऐसा चतुर्भुज है जिसके अंदर उसकी भुजाओं जितनी सममित रेखा नहीं होती, बाकी सब में होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा कि सममित रेखा का दूसरा नाम। सममित रेखा का दूसरा नाम हम क्या बोलते हैं? दर्पण रेखा बोलते हैं। बिल्कुल सही कहा कि दर्पण के सामने, शीशे के सामने जिस प्रकार कोई वस्तु हम रख देते हैं, शीशे के अंदर बिल्कुल वैसी उल्टी नज़र आती है, तो वही सममित रेखा का काम है, उसको दर्पण रेखा बोला जाता है। तो इस तरह के प्रश्न हमारे पास इस पार्ट में आ सकते हैं। लेकिन एक और ध्यान रहे कि आपके पास जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट है A B C D A Z तक ले लें और इनके अंदर सममित रेखाओं की संख्या भी देख लें, जैसे इसकी ऊर्ध्वाधर हो गई, ये क्षैतिज हो गई, ये भी ध्यान से देखें, ये भी आपके पास प्रश्न में आ सकते हैं। तो ये हमारे पास इस अध्याय से संबंधित यही वस्तुनिष्ठ प्रश्न थे। आशा है आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इसी तरह के और प्रश्न देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। तब तक के लिए बाय बाय।